धीरे धीरे, कोई प्रॉब्लम नहीं, आराम से। कोशिश करने में सब कुछ होता है। ये बर्फ क्या चीज़ है। आयुष्मान देखो क्या कोशिश कर रहा है अभी, देख देख देख, गिरा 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 गिरा। नमस्ते, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं श्रीकांत आपको स्वागत करता हूँ life to explore में। बेंगलोर से आए हुए हमको दो हफ्ता हो गया और हम आसपास की जगह ही घूम रहे हैं, बहुत सारा जगह घूम भी लिया। आज सोच रहे हैं थोड़ा सा दूर जाए, Mukteswar घूमने का प्लान था। आ, आ जब से आए हैं तब से सोच रहे हैं Mukteswar जाएं Mukteswar जाएं, आ, लेकिन तुरंत बाद तो स्नोफॉल हो गया, फिर जा नहीं पाए दूर। तो आज फिर से वीकेंड, तो आज जाएंगे Mukteswar. इधर से कुछ पैंतीस पैंतीस किलोमीटर या पैंतीस या थर्टी फाइव या थर्टी एट ऐसा कुछ रहेगा, तो लग सकता है डेढ़ घंटे के आसपास। चलो शुरू करते हैं फिर हमारा जर्नी। और आज का मौसम बहुत ही बेहतरीन, सनी वेदर, और ठंडी में तो ऐसा वेदर बहुत ही अच्छा लगता है। अभी टाइम हो रहा है टेन फिफ्टीन और हमने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया। सोच रहे हैं एक कैफ़े में ब्रेकफास्ट करें। इधर से गागर है दस किलोमीटर की दूरी पे, और उधर एक बढ़िया सा कैफ़े है। हाँ, इधर का जो होस्ट है ना, उन्होंने रिकमेंड किया, तो सोच रहे हैं उधर ही ब्रेकफास्ट करेंगे क्योंकि उधर व्यू बहुत ज़बरदस्त है। तो सीधा उधर रुकते हैं। चलो आयुष्मान गाड़ी के साथ किधर भी जाएगा, उसका ऑफ रोडिंग गाड़ी जाता है साथ में।
अभी नया नया लेके आया।
नया नया है, नया नया एक पंद्रह बीस दिन चलता है उसका।
हाँ, उसके बाद ये पुराना हो जाएगा।
कोई भी बच्चे का कोई भी बच्चे का वही है।
हाँ,
और आयुष्मान पीछे आगे और मामा पीछे।
अभी मेरा बेटा बड़ा हो रहा है ना, इसलिए मैं बूढ़ी हो गई।
<laughs> बेटा बड़ा हो गया। चलो पहुंच गए हम जो जैसा प्लान था हमारा, the wild flower cafe. बहुत ही अमेजिंग लोकेशन पे है, आप देख सकते हो। अभी भी बर्फ है, हर जगह बर्फ। कितना ही प्यारा जगह है ना, बहुत ही ब्यूटीफुल।
हम्म
हिमालय हिमालय से आपको दिखाता हूँ।
पूरा स्नो केप्ट फुल।
ये देखो पूरा स्नो केप्ट, वेदर इतना क्लियर है कि पूरा दिख रहा है इधर से, एकदम बढ़िया नज़ारे।
हाँ,
हाँ, आज फग नहीं है इसलिए सब दिख रहा है। और जगह जगह अभी भी बर्फ़ है। शायद ये जो वेदर ख़राब था दो दिन पहले उसका असर है, ये जगह पे स्नोफॉल हुआ रहेगा। हमारा उधर तो स्नोफॉल नहीं हुआ था भवाली में,
बारिश हुआ।
उधर बारिश हुआ था, राइट। तो आप अगर Mukteshwar के साइड पे जा रहे हो नैनीताल से या भवाली से, ये बीच में आता है the wild flower cafe, बहुत ही बढ़िया लोकेशन पे है, डेफिनेटली will recommend. और कैसा बनता है, मतलब सैंडविच हमने ऑर्डर किया और पराठा, वो देखते हैं कैसा लगता है। यार व्यू तो इतना ज़बरदस्त है कि क्या ही बोले, बर्फ़ से भरती है ये जगह पूरा। मतलब अभी अभी स्नोफॉल हुआ है तो बर्फ़ वाला व्यू तो और शानदार शानदार ज़बरदस्त। आ गया पराठा, आयुष्मान का सैंडविच है
हम्म।
ये, है आयुष्मान का सैंडविच। ये देखो, तेज़ धूप है लेकिन इधर <laughs> काफ़ी तेज़ धूप है। एक काम करते हैं, हम ब्रेकफास्ट ख़त्म करते हैं, तब तक आप ये व्यू देख लो। एक ड्रोन शॉट लिया है, बहुत ही बेहतरीन, पूरा हिमालयन व्यू के साथ। आप वो एंजॉय करो, हम ब्रेकफास्ट ख़त्म करते हैं। Good start of the day. खाना भी बढ़िया था, ब्रेकफास्ट आलू पराठा कुछ एक सौ साठ और ग्रिल सैंडविच कुछ दो सौ साठ या दो सौ पचास या दो सौ साठ कुछ तो था, लेकिन तीन जन के लिए, तीन एडल्ट के लिए काफ़ी है। आयुष्मान था इसलिए हमको दो पराठा बच गया, वो पैक करवा दिया हमने। तो अभी सीधा Mukteshwar देखते हैं, अगर किधर सीनिक लोकेशन मिलता है तो रुकेंगे फिर से। चलो, इधर तो पूरा मतलब स्नो यार, रोड के दोनों साइड स्नो। और ये जो ड्राइव है, हिमालयन रेंजेस का जो व्यूज है, साथ साथ चल रहा है ड्राइव के साथ साथ, बहुत ही अमेजिंग लग रहे हैं। इधर से तो वो सारे पीक दिखते हैं ना, नंदा देवी, त्रिशूल, पंचाचुली, वो सारे पीक्स इधर से दिखते हैं। और ड्राइव के साथ साथ वो पिक्स देख देख के हम ड्राइव कर रहे हैं। और स्नो भी है जबरदस्त, बहुत ही यार अमेजिंग, बहुत ही मजा आ रहा है। प्रकृति हम में है, हम प्रकृति में है, क्या ही नज़ारे यार। Mukteswar जाने का जो रास्ता है ना, ये एकदम ज़बरदस्त, खास करके वेदर क्लियर होता है तो ये जो व्यू, ऐसा लग रहा है कि हिमालयन रेंज ना इधर ही है, फाइव किलोमीटर टेन किलोमीटर के आसपास है, कहीं हंड्रेड किलोमीटर दूर है, फिर भी ऐसा लग रहा है कि इधर ही है, नज़दीक ही है। पूरा जंगल रूट, दियार के पेड़, चीड़ के पेड़, उसके अंदर से होते हुए जबरदस्त। कैसा फील हो रहा है?
गजब है भाई। <laughs>
गरम लग रहा है आयुष्मान को, लेकिन इधर है बर्फ, इतना बर्फ होते हुए भी आयुष्मान को गर्मी लग रहा है। क्या बोले अभी बताओ,
धूप ज्यादा है ना इसलिए। तो भी नहीं आ जाए।
कितना सारा बर्फ है यार, पूरा रास्ता भर। देख आयुष्मान कितना फ्लफी फ्लफी है इधर। आयुष्मान उसका ऑफ रोडर टेस्ट कर रहा है, स्नो में जा रहा है कि नहीं जा रहा है आयुष्मान, छोटा छोटा स्नो में जा रहा है, बड़ा वाला स्नो में नहीं जा रहा है। Let's go Ayushman, let's go, so many things to explore today.
पूरा एक सीनिक ड्राइव के बाद हम पहुंच गए mukteswar dham. mukteswar dham, आए गिर जाएगा आयुष्मान तू। पूरा जंगल जैसा है ना, एकदम भर्ती पेड़ों से घिरा हुआ।
हाँ, हम बिजली महादेव गए थे ना।
आ, नहीं इतना चढ़ने को नहीं होगा ना, इधर हाँ पास में ही है थोड़ा सा। मामा थक गई, थक गई मामा। आयुष्मान तो कभी थकता नहीं, पांडा बन गया है आयुष्मान। आयुष्मान चल, पहुंच गए अभी, दिख रहा है ना। जस्ट पाँच मिनट की चढ़ाई, सीढ़ियाँ हैं, पाँच मिनट के बाद हम पहुंच गए।
जब तक प्रसाद चल रहा हूँ तो बैठ जाओ, तो चल चलेंगे फिर, ठीक है।
मंदिर का एक राउंड मार लेते हैं। ये, ये बर्फ, इधर भी है बर्फ। हम लोगों ने दर्शन करके आगे, और वर्चुअली आप लोगों ने भी दर्शन किया रहेगा। एक क्लिप लिया मैंने, क्लिप लेने की कोशिश की क्योंकि वीडियोग्राफी अलाउड था। और पूरा टॉप में है यार, ये देखो कैसा व्यू दिखता है इधर से, एकदम टॉप में। कितना शांत जगह है ना, एकदम बहुत ही शांत, खूबसूरत, मज़ा आ गया। एक्चुअली ना ये साढ़े तीन सौ साल पुराना शिव मंदिर ऐसा बोल रहे हैं, और ऐसा आ, कहना है कि शिव जी ने कोई तो आ, राक्षस का वध करके उसको मुक्त किया था। और इधर एक आश्रम भी था, एक क्या मुक्तेश्वर बाबा, पता नहीं मैं नाम याद नहीं आ रहा है, उनका आश्रम भी था पहले, तो इसीलिए। और ये देखो ये ये जगह पे हम जाएंगे अभी।
आपको ये नज़र आ रहा है, chauli ki jali बोलते हैं, वो जगह पे जाएंगे। ये भी काफ़ी मतलब प्रसिद्ध है, जो लोग भी आते हैं इधर तो घूमने जाते ही जाते, तो हम भी जाएंगे उधर। एक बार फिर से नज़र डाल दो कैसा दिखता है ऊपर से नज़ारा। हवा चल रहा है, तेज़ हवा चल रहा है। <laughs>
धूप की वजह से इतना पता नहीं चलता ठंड का।
हाँ चलो chauli ki jali चलते हैं आयुष्मान, चलो उधर चलते हैं। इधर से जो दिख रहा है ना उधर चलते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम। ऊपर से नीचे आ गए दो मिनट, वैसे चढ़ने के लिए कितना, चढ़ने के लिए तो फाइव मिनट्स ही लगा।
हाँ।
और ऐसे ही नीचे जब उतरोगे एक रास्ता जा रहा है ट्रैक जैसा, chauli ki jali. इधर आए तो उधर तो देख ही लेंगे। ए आयुष्मान तू कहाँ चढ़ गया? आजा नीचे आजा। अजीब अजीब हरकत करता रहता है आयुष्मान हमेशा। इधर से एक व्यू दिखा देता हूँ जो chauli ki jali बोलते हैं। ये देखो, ये वाला जो पत्थर है ये जगह है। और इधर जिप लाइनिंग, रॉक क्लाइंबिंग, ये सब एक्टिविटी भी होता है। पहुंच गए chauli ki jali. आप देख रहे हो ये जो रॉक के अंदर एक होल है। ऐसा माना जाता है कि शिवरात्रि में पूजा करने के बाद जिस पेरेंट्स का कोई बच्चा नहीं होता वो लोग इधर आते हैं और उधर से क्रॉस करते हैं, मतलब सर डालते हैं उसके अंदर से होके। तो ऐसा माना जाता है कि they can conceive, फिर उनको ब्लेसिंग मिलता है। तो ऐसा माना जाता है, लोकल्स ने, लोकल मानते हैं वैसे। और जिप लाइनिंग देखो इधर से तो जिप लाइनिंग भी होता है। इसको माल्टा ही बोलते हैं। माल्टा ये नहीं है क्या?
माल्टा दूसरा है सर, ये माल्टा का सीजन अब ऑफ हो चुका है।
ये कीनू है।
हाँ, एक ही ना
अच्छा अच्छा, ऑरेंज जैसा दिखता है।
ऑरेंज ही समझो इसे, वही हो गया।
हम्म
स्ट्रॉ दे दो।
नहीं नहीं भला दिया तेरा, जितना गर्मी है ना <laughs> ये चाहिए एक्चुअली। और इसको किन्नू उधर माल्टा बोल रहे थे, वो थोड़ा अलग टाइप का है, ये किन्नू है।
वहाँ माल्टा वो अलग होगा, अब अलग होगा।
हाँ थोड़ा बड़ा, अच्छा अच्छा, थोड़ा खट्टा है टेस्ट में। आयुष्मान को ना किन्नू का जूस ना अच्छा नहीं लगा, उसमें पल्प उसका मुंह में आ गया, इसलिए उसके लिए स्पेशल नींबू सोडा। chauli ki jali से पीछे, मतलब एकदम उसके पीछे एक रास्ता जाता है, इधर से हिमालयन व्यू पॉइंट दिखता है। ये देखो पूरा जंगल के अंदर से होके, मुझे लगता है ना बहुत सारा मतलब टूरिस्ट डेवलपमेंट एक्टिविटी हो रहा है। जैसे कि हमने देखा कि बाउंड्री टाइप रोड वोड ऐसा सब बन रहा है, ऐसा स्टेप्स बन रहा है मस्त सा, तो काफ़ी डेवलपमेंट है। ऑब्वियसली टूरिस्ट अट्रैक्शन है, इतना सारे लोग आते हैं तो करना चाहिए। बहुत अच्छा है। इधर तो स्नो भी दिखता है, ये देखो पूरा स्नो, एकदम स्नो, छाँव है, हाँ धूप नहीं आ रहा है इसलिए स्नो पिघला नहीं है।
छाँव है ना इधर, धूप नहीं है।
वैसे हम तो स्नो देख देख के अभी मतलब <laughs> बोलते हैं ना पूरा सेटिस्फाइड, फुली सेटिस्फाइड।
चल दिया। ये देखो मुझे स्नो दिख गया है, अभी आएगा मजा।
आयुष्मान का मजा, मामा का सजा। मामा स्नो देख के डर गई, स्नो देख के डरती नहीं है वैसे, स्लीप होगा करके डर गई। एक बार स्लीप होके गिरना भी है ना तभी तो मजा आएगा, नहीं तो क्या मजा है।
ये फोन है बिल्कुल।
लोग थोड़ा सा स्नो के लिए कहाँ कहाँ से आ जाते हैं, हमें जिधर जाओ उधर स्नो मिलता है अभी आजकल।
भगवान का वरदान है।
<laughs> फिसल रहा है पूरा, ए, एकदम गिरने का संभावना बहुत ही ज्यादा है। <laughs> पूरा फिसल रहा है पूरा।
तुम लोग जाओ, मैं इधर ही हूँ।
नहीं नहीं आ जाओ, थोड़ा धीरे धीरे आना पड़ेगा और कुछ नहीं। ये ये ना ये एकदम फिसल रहा है क्योंकि ये देखो मतलब आ, वो साइड में आओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिधर से लोग ऑलरेडी गए हैं ना, ये ब्लैक आइस बनता है ना, फिसलता है। ये देखो आयुष्मान को बोलता है मुझे बढ़िया लगा कुछ, मीन्स बहुत अच्छा लगता है उसको। धीरे धीरे, कोई प्रॉब्लम नहीं, आराम से, कोशिश करने में सब कुछ होता है। ये बर्फ क्या चीज़ है।
फिसलेंगे तो दोनों ही गिर के ऐसे ही डप।
हाँ। <laughs> आगे हम टूरिस्ट रेस्ट हाउस जो है उधर से मस्त व्यू दिखता है हिमालयन रेंज। उधर आगे थोड़ा रास्ता मतलब कीचड़ भरा रहा क्योंकि पूरा स्नो है ना हर जगह, तो मेल्ट होके कीचड़ बन जाता है। आओ, स्लिप नहीं हो रहा है, बिल्कुल स्लिप नहीं हो रहा है।
ये पूरा रिनोवेशन का काम चल रहा है लगता है, एकदम मस्त बनेगा। इधर से देखो व्यू कैसा है, ज़बरदस्त। वैसे तो हम पूरा रास्ता ये व्यू एंजॉय कर करके ही आ रहे थे हिमालयन, और इधर से पूरा क्लियर दिखता है। और इधर इंफॉर्मेशन है हिमालय हिमालय दर्शन Mukteshwar. तो कौन सा पीक इधर से ना इधर रेफर करके आप उधर देख सकते हो। आयुष्मान देख रहा है ना, इधर लिखा हुआ है।
ସେଇଠି ସେଇଠି ପିକା ସେ
आयुष्मान ना उसका मामा को सम, समझा रहा है कौन सा पीक कौन सा है। मामा इधर देख, इधर ये पीक है और उधर वो पीक है, मामा को समझा रहा है। थोड़ा थोड़ा करके बड़ा हो रहा है आयुष्मान। मज़ा आ गया व्यू देख के। K M V N rest house से ज़बरदस्त व्यू, आप उधर बुक भी कर सकते हो उनका वेबसाइट से, स्टे ऑप्शन है। और अभी क्या निकलते हैं सीधा घर। टाइम आ रहा है टू थर्टी। पराठा तो जितना खाए थे अभी तक भूख नहीं लग रहा है। अगर बाई चांस लगा जाने के टाइम पे तो किधर रुकेंगे लंच के लिए।
Road, then turn left onto Bartalia Mukteshwar Road.
बहुत ज़्यादा बर्फ है यार, हमको ऐसा एक जगह दिखा पूरा बर्फ से ढका हुआ है। ये देखो कितना ज़्यादा बर्फ है। चलो जाते हैं, मस्ती करते हैं। रोज रोज जिंदगी में बर्फ थोड़ी ना मिलता है, क्या आयुष्मान? <laughs> चलो। ओहो पत्थर जैसा रे ये, हम गाड़ी के सामने क्यों डाल रहे हैं? हमारा जाएगा नहीं हमारा गाड़ी। आयुष्मान देखो क्या कोशिश कर रहा है अभी, देख देख देख, गिरा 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 गिरा।
ये की मजा। हम तो सामने गाड़ी तो से जल नहीं ये तो जल फास्ट।
टेन फिफ्टीन को घर से निकले, तीन बजे तक हमारा पूरा जितना भी पॉइंट था, आ, mukteswar dham, वो कौन सा वाला, और chauli ki jali, और वो zero point K M V N जो गेस्ट हाउस है उधर से जो पूरा पिक दिखते हैं हिमा हिमालयन पीक, वो सारे घूम के हो गया तीन बजे तक। फिर वापस आने के लिए एक डेढ़ घंटा भवाली, अगर नैनीताल से आ रहे हो तो दो घंटे के आसपास लगेगा। सब कुछ एक्सपीरियंस तो कर सकते हैं, पहाड़ों का तो मज़ा ले ही सकते हैं वापस जाने के बाद, क्योंकि हमारा उधर तो आसपास वेस्टर्न घाट है, बेंगलोर से दो सौ ढाई सौ किलोमीटर के रेंज में वेस्टर्न घाट है।
हम्म।
तो वापस आने के बाद पहाड़ों में तो घूमेंगे ही, लेकिन ये वाला एक्सपीरियंस कहाँ मिलेगा।
अभी स्नो वाला एक्सपीरियंस मिल रहा है, वो जंगल वाला मिलेगा।
हाँ
ये स्नो और जंगल दोनों।
दोनों है, ये एक्सपीरियंस थोड़ा रेयर है हमारे लिए ना, क्योंकि साउथ,
हाँ हाँ, उधर तो स्नो का नहीं मिलेगा, और उधर ये इसका जंगल उसका जंगल में बहुत फर्क है। ये पेड़ तो उधर नहीं है ना।
हाँ करेक्ट करेक्ट करेक्ट, ये जो दियार के या देवदार के पेड़ बोलते हैं या चिड़ के पेड़ ऐसा कुछ बोलते हैं, तो वो वाला अलग दिखता है, नज़ारा अलग रहता है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
लेकिन हमारे लिए यार स्नो एक्सपीरियंस तो एकदम ज़बरदस्त, ये वाला एक्सपीरियंस तो मतलब हम मिस किए थे मनाली में, और इधर आके वो पूरा हो गया।
हाँ। हम्म,
हम ऐसा सोच रहे थे कि औली तक जाएंगे, मतलब जिधर स्नो दिखेगा ना एक वीकेंड स्पेयर करके जाएंगे उधर तक, अभी इधर ही मिल गया तो वो प्लान कैंसिल।
हाँ। <laughs> अगली बार देखेंगे, नहीं मिलेगा तो। <laughs>
आयुष्मान का ऑफ रोडिंग चल रहा है कब से, उसको इसीलिए वो गाड़ी खरीदा कि स्नो में जा रहा है कि नहीं, ये कि जा रहा है, सब टेस्टिंग कर रहा है वो। एक नज़र देख लो यार, बहुत ही बढ़िया।
ना गाड़ी
तो बस हमारा अभी ध्यान रहेगा पूरा गाड़ी चलाने में, और हमको कितना फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स लगेगा इधर से भवाली, क्योंकि हम निकल गए थे ऑलरेडी, वो सब दर्शन करके निकल गए थे। खाना तो खाए नहीं इधर क्योंकि भूख भी नहीं लग रहा, अभी भी दो पराठा बचा हुआ है, तो रात को ही कुछ देखेंगे खाएंगे। आ, आज तो सैटरडे हो गया मुक्तेश्वर, नेक्स्ट वीकेंड देखते हैं, नेक्स्ट वीकेंड नहीं कल संडे, कल देखते हैं कहाँ जाएंगे।
कल
रानीखेत जाने का प्लान है वैसे, आ, देखते हैं, आपको मालूम पड़ जाएगा नेक्स्ट ब्लॉग में।
क्या होता है।
तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में, till then take care, bye bye,
जय जगन्नाथ,
जय जगन्नाथ।
जय जगन्नाथ,
हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
Mukteshwar जाके आए तो बोलना चाहिए कि नहीं।
<laughs>
<laughs> महादेव के पास जाके आए हम। गाड़ी।